तो और क्या हाल चाल मेरे दोस्तों, भाई आज एक मस्त comparison है Moto Edge Neo forty. भाई बहुत बवाल बचा रखा है इस फोन ने, सीरियसली बोला बहुत ज्यादा बवाल। और वो जिस प्राइस पे आया ना उसमें तो और बवाल, क्योंकि ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपीज का स्टार्ट वाला वेरिएंट है। नेक्स्ट फोन जो है iQOO Z seven Pro और इसकी pricing twenty four thousand rupees है। और इससे सेम मिलता जुलता, मतलब मिलता जुलता क्या, स्पेसिफिकेशन वाइज पूरा सेम सब कुछ Vivo T two Pro है। तो यहाँ पर समझ लो जो बात है इसके लिए वही सेम बात इसके लिए होगी। तो अगर आप कंफ्यूज हो कि iQOO Z seven Pro या फिर Vivo T two Pro, तो बात चीजें सेम है, बस ये फ्लिपकार्ट पे लॉन्च हुआ है Vivo और iQOO Amazon पर, बस और कोई चेंज नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर जो मोस्ट ऑफ बातें करेंगे वो iQOO Z seven Pro को लेकर होगी। और एक चीज और मेंशन कर देता हूँ वीडियो बनाने से पहले कि दोनों फोन है ना, मतलब यहाँ पर मोटोरोला का ये फोन मैंने बाय करके मंगाया, जैसे कि मैंने सब्सक्राइबर से लिया, और जो ब्रांड का फोन आया था वो चला गया है, और ये लिटरली मैंने खुद से बाय करके मतलब रखा हुआ है ताकि आप लोगों को ऐसे वीडियोस वगैरह दे सकूँ, comparison वगैरह दे सकूँ। तो वीडियो देखने से पहले कोई ऐसे मत सोच लेना कि कोई बायस वगैरह वीडियो देखने मिल रही है, जो जेन्युइन रिव्यू है इसके लिए इसके लिए वो ही आप लोगों के सामने ला रहा हूँ। तो कलर ऑप्शन में मोटोरोला पे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, मुझे ये पर्सनली बहुत ज्यादा अच्छा लगा है और iQOO का ये वाला कलर अब मुझे पसंद है। और इसमें टोटल आपको iQOO में दो कलर ऑप्शन अवेलेबल है। बस मुझे ना मोटोरोला का ये कलर ऑप्शन अच्छा पसंद, बहुत अच्छा लगा है। और इसके पीछे जो वीगन लेदर है ना वो बहुत ज्यादा सॉलिड लगता है। और एक चीज बस मुझे पसंद नहीं आता क्या, ये जो यहाँ पर इन्होंने एक कलर कोड डाल दिया है ना, पेंटॉन जो भी है बे कलर, यहाँ पे लिखने का कोई जरूरत नहीं था, मतलब कलर कोड को देने की जरूरत नहीं थी, बस ये देख लिया ना बस वो पसंद आ गया, इतना समझो। तो ये क्यों दिया है पता नहीं, बहुत ऐसा मुझे भी अच्छा नहीं लगा, मेरे टीममेट्स को भी बस ये चीज अच्छी नहीं लगी। बाकी दोनों की स्टाइलिंग बहुत अच्छी है, मतलब इसकी भी अच्छी है इसकी भी अच्छी है। और वेट को लेकर इतना है कि दोनों की आसपास की वेट है, बस iQOO थोड़ा सा ना बड़े साइज का फोन लगेगा अगर आप इस मोटोरोला को साइड में कंपेयर करते हो तो। बाकी मोटोरोला थोड़ा सा कॉम्पैक्ट फोन हो जाता है। बाकी iQOO पर पीछे की तरफ प्लास्टिक की बैक है और यहाँ पर ये वीगन लेदर टाइप में यूज किया है। पर अगर आप इनके दूसरे कोई कलर यूज करोगे ना तो वहां पर ये वीगन लेदर टाइप का फिनिश नहीं आएगा, किसी में ग्लास बैग भी मिल जाएगा, प्लास्टिक की बैग एक्चुअली, और अलग ऑप्शन है। बस एक चीज है कि सेल का एक्सपीरियंस मेरा बहुत खराब था मोटोरोला का लेकर, मतलब क्या पता नहीं फ्लिपकार्ट पर ऐसा क्या हुआ, ऐसा लगा कि बहुत दुनिया इसके पीछे भाग रही है, पता नहीं क्या सीन हुआ। और बहुत मुश्किल से मुझे फोन मिला है लिटरली, मतलब मैंने खरीदा भी नहीं है, मतलब फ्लिपकार्ट से, मैंने तो एक सब्सक्राइबर को पैसा दे के उससे फोन खरीदा, ये समझो चीज। <laughs> क्यों, मतलब मेरे को समझा नहीं क्या इतना क्या हो गया कि सेल में मतलब ऑर्डर ही नहीं मिल रहे। iQOO तो अमेज़न पे आराम से मिल जाता है। तो अभी थोड़ी सी रियलिटी को लेकर बात करते हैं कि मोटोरोला की पावर ज्यादा अच्छी है या फिर iQOO की ज्यादा पावर अच्छी है, क्योंकि मोटो के अंदर मिलता है डायमेंसिटी सेवेंटी थर्टी वाला प्रोसेसर, सिक्स एन एम पर आता है, but Dimensity seventy two hundred मिलता है iQOO पर जो फोर एन एम वाला प्रोसेसर है। अभी यहाँ पर ये बैटरी एफिशिएंट है नहीं है Six N M versus four N M, वो तो आपको आगे बता दूंगा। और बाकी रही बात, यहाँ पर एक छोटा साइज होने के बाद भी Motorola five thousand M H की बैटरी दे रहा है और साथ में सिक्सटी एट what का चार्जर भी दे रहा है। और वहीं iQOO पर हमको बड़ी साइज है मतलब फोन की, मतलब अगर इससे कंपेयर करते हो, but battery forty six hundred M H की है और चार्जर सिक्सटी सिक्स what का है। चार्जिंग स्पीड को लेकर बात करूंगा ना तो मोटोरोला थोड़ा सा फास्टर लगता है। ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि फिफ्टीन मिनट के अंदर फिफ्टी परसेंट फोन चार्ज हो जाता है और वहीं iQOO fifty percent होने में समवेयर ट्वेंटी टू मिनट लेता है। तो अभी थोड़ी सी टेस्टिंग समझते हैं कि कहां पर बैटरी एफिशिएंट है भी नहीं है, क्योंकि ये जो फोर्टी सिक्स हंड्रेड एम एच की बैटरी है इसको कम मत समझना जब आगे आप रिजल्ट देखोगे तब। क्योंकि देखो यहाँ पर मैंने क्या किया, दोनों फोन को हंड्रेड परसेंट चार्ज कर दिया। अभी सेम टेस्टिंग होने वाली है दोनों ही फोन के अंदर सेम टाइम पर, और बैकग्राउंड में सारी एप्लीकेशन रिमूव्ड है। अभी सबसे पहले हम लोगों ने निकाला सबसे पहला एंटूटू बेंचमार्क, जो ऑफकोर्स iQOO Z seven Pro पर फास्टर प्रोसेसर मिलता है तो एंटूटू स्कोर भी वहां पर हमें ज्यादा मिले फर्स्ट टाइम में भी और इवन सेकंड टाइम में भी। फिर स्टोरेज स्पीड टेस्ट निकाल के देखा तो वहां पर ओवरऑल अगर स्कोर को अगर मैं मेजर करूँ ना तो मोटोरोला थोड़ा सा फास्टर लगा, बट लाइक वो एकदम माइनर सा बात था। बाकी फिर गीकबेंच सिक्स निकाला जिसमें सिंगल कोर पर और इवन मल्टी कोर पर भी और इवन जी पी यू के स्कोर पर भी iQOO के स्कोर ज्यादा देखने मिले। फिर सी पी यू थ्रॉटल निकाला, इतना हैवी परफॉर्मेंस इतने हैवी रिजल्ट देने के बाद में भी पचानवे परसेंट का सी पी यू थ्रॉटल आया और वहीं मोटोरोला बस अपना लाइक अठहत्तर परसेंट पर सी पी यू थ्रॉटल कर गया। और अगर एवरेज और मैक्स जिप स्कोर देखते हो तो iQOO के अंदर आपको ज्यादा बेटर स्कोर देखने मिलेंगे। फिर थ्री डी मार्क पर भी हमने टेस्टिंग करी एक्सट्रीम वाली, ट्वेंटी मिनट का जो टेस्ट होता है ना, तो उसके अंदर भी iQOO पर ज्यादा बेटर स्कोर आए और इवन स्टेबिलिटी भी कहूंगा अच्छी आई। हालांकि मोटोरोला के अंदर आपको थोड़े से एक दो परसेंट ज्यादा देखने मिल रही होगी स्टेबिलिटी, पर जो स्कोर आया ना वो ऑलमोस्ट हाफ था। तो अभी तक यहाँ पर एकदम इंटेंस टेस्ट हो चुका है और अभी तक जो है ना iQOO के अंदर बैटरी देखोगे ना तो वो बहत्तर परसेंट पर आ गई है और वहीं मोटोरोला पर पचहत्तर परसेंट, यानी कि तीन परसेंट का बैटरी अभी भी डिफरेंस है, मतलब मोटोरोला में थोड़ा ज्यादा है। पर यहाँ पर यह भी देखो कि परफॉर्मेंस जो सारा सब कुछ हुआ दोनों फोन के अंदर सेम हुआ है, उसके बाद में भी बैटरी का जो लेवल है ना थोड़ा सा मैं कहूंगा मोटोरोला में कम ही देखने मिल रहा है, जबकि इसके अंदर forty six hundred M H battery है। अभी थोड़ा सा एक और लेवल आगे जाते हैं। हाफ एन आवर के लिए ना मैंने दोनों फोन पर वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन कर दी सेम सेटिंग पर फोर के थर्टी एफ पी एस, और जब आप वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो तो थोड़ा सा बैटरी ड्रेन और एक्स्ट्रा हो जाता है, क्योंकि रियलिटी में हम लोग मोस्ट ऑफ टाइम वो चीजें यूज करते हैं। तो अभी जो बैटरी आ चुकी है ना इस टेस्टिंग पर, मतलब iQOO पर कितना आया रहेगा पता है, सिक्सटी वन परसेंट आया और मोटोरोला पर सिक्सटी टू परसेंट आया। थ्री आवर्स ट्वेंटी मिनट तक ये जो टेस्टिंग हुई थी उसमें एक बात तो श्योर है कि ये जो भले five thousand M H battery दे रहा है मोटोरोला, बट फिर भी यहाँ पर जो अच्छा खासा बैटरी बैकअप है ना iQOO Z seven Pro पे मिल रहा है। और एक चीज मैंने और नोटिस करी है, ये जो फाइव जी के नेटवर्क्स होंगे ना मतलब मोटोरोला पे, तो इस पर जो आइडल बैटरी ड्रेन होगा ना वो लाइक पंद्रह से अठारह परसेंट तक भी जा सकता है। और अगर आप फाइव जी नहीं करते हो, फोर जी पे रहते हो, लेकिन आपको मैनुअली वो चेंज करना पड़ेगा, तो वहां पर बैटरी परसेंट तीन चार परसेंट तक का आएगा। बट जबकि iQOO में ऐसा सीन प्रॉब्लम नहीं है, वो आपको बैटरी आइडल जो बैटरी ड्रेन है ना वो दो से तीन परसेंट तक का है और आपको स्विच भी नहीं करना। तो यहाँ पर भी मतलब एट the and कहूंगा कि सब कुछ अच्छा है, बट यहाँ पर बैटरी बैकअप को लेकर मोटोरोला मुझे थोड़ा सा वीक लगा है। और यहाँ पर आप लोगों ने रिजल्ट भी देखा, उसके हिसाब से भी कम है। मतलब ये five thousand versus forty six hundred M H की बैटरी को अगर कंपेयर भी कर रहे हो तो यहाँ पर मतलब एट the end यही जीत रहा है। और ऑफकोर्स यहाँ पर फोर एन एम वाला प्रोसेसर भी है। जो भी रिजल्ट था आपके सामने मैंने दिखाया, तो आपके हिसाब से क्या चीजें एक बार बता देना कमेंट के अंदर। और अगर नेक्स्ट कोई और comparison चाहते हो iQOO Z seven Pro versus और भी किसी फोन को एड ऑन करना चाहते हो या फिर इस फोन का comparison किसी और फोन के साथ डालना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना। और साथ में एक वीडियो का लाइक का टारगेट है, वो ज्यादा नहीं है, बस मतलब पांच हजार का लाइक का टारगेट है, वो कंप्लीट कर देना, तो मैं तुरंत वो वीडियो लेकर आ जाऊंगा आपके लिए। बाकी ये जो इतनी सारी परफॉर्मेंस वगैरह है, सब कुछ है, तो अभी यहाँ पर एक परफॉर्मेंस में एक चीज आती है। एक तो नॉर्मल यूजर होता है जो अपना सब कुछ टास्क वगैरह चलाता है, जो भी प्ले स्टोर पर आपको एप्लीकेशन मिल रही है, for example WhatsApp, Instagram, YouTube, ऐसी बीस पच्चीस जो एप्लीकेशन जो भी आप यूज करते हो डेली लाइफ में, तो वो सारी की सारी दोनों के अंदर अच्छी तरीके से चल जाएगी। यहाँ पर मैं डेफिनेटली श्योर हूँ आईकू में भी बेटर है, यहाँ पर भी बेटर है। बट जब बात आएगी थोड़ी सी हैवी परफॉर्मेंस को लेकर, तो वहां पर आईकू पे अगर हम लोग बात करेंगे थोड़ी सी ज्यादा बेटर रिजल्ट मिलेंगे। जो आप लोग ने एंटूटू के स्कोर वगैरह में एक थोड़ा सा आइडिया तो लगा लिया, बट अगर हम यहाँ पर इस पे गेमिंग पे लेके जाते हैं इस चीज को, तो जैसे कि मोटोरोला पर आपको स्मूथ एक्सट्रीम मिल जाता है, sixty F P S gaming unlock करके तो देता है, चलो यहाँ पर सॉर्टेड है। लेकिन जब आप इस पे गेम प्ले करोगे ना तो आपको अच्छे खासे एफ पी एस ड्रॉप देखने जरूर मिलने वाले हैं। हालांकि ये फोन पतला बना है, बट सेम पतला फोन आपको आईकू ने भी बना के दिया है, बट यहाँ पर आपको जो बेटर चिपसेट है वो आपको आईकू के अंदर आती है, जिसकी वजह से बेटर गेमिंग करने मिल जाएगी। क्योंकि आईकू पर अगर आप सिक्सटी एफ पी एस की गेमिंग करोगे तो मोटोरोला से बहुत ज्यादा बेटर एफ पी एस स्टेबल के साथ में आपको आईकू पे देखने मिलेगा। और मैंने दोनों फोन के गेमिंग रिव्यू बना रखे हैं, तो चाहिए तो वो चेक कर लेना। But at the end gaming में जो विन करेगा वो आईकू है। Erangel, boot camp, heavy enemies आसपास में होंगे तो भी आपको बेटर रिजल्ट निकाल के देगा अपने प्राइस के अकॉर्डिंग। और देखो दोनों ही फोन फाइव जी है, बट मोटोरोला पर आपको ज्यादा फाइव जी के बैंड्स मिल जाएंगे और इवन ब्लूटूथ वगैरह दोनों का सेम है, लेकिन मोटोरोला पर आपको वाईफाई सिक्स ई मिलेगा और साथ में एन एफ सी भी मिल जाएगा। और साथ में मोटोरोला के अंदर आपको I P sixty eight water rating भी मिलती है, जो बहुत ज्यादा अच्छा है। और इस प्राइस के अंदर तो लिटरली इन्होंने किल कर दिया, क्योंकि यहाँ पर और कोई नहीं दे रहा, कोई ब्रांड नहीं दे रहा, जहां पर ये लेकर आया तो बहुत अच्छा हो गया। मतलब फोटोग्राफी करने का मन हो गया, बारिश वारिश में कहीं खड़े हो या फिर झरने वरने में या हिल स्टेशन वगैरह पे गए हो तो भाई साहब कोई तकलीफ नहीं देंगे। और आईकू पे I think so I P fifty two है, तो नॉर्मल पानी वानी के छींटे वीटे झेल लेगा। और सिक्योरिटी के लिए दोनों फोन पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, तो दोनों ही अच्छी तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। तो अभी वीडियो रेंडरिंग भी टेस्ट कर रहा हूँ, यहाँ पर काइन मास्टर के अंदर सेम वीडियो को डाल के सेम सेटिंग के अंदर स्लोमो करके एक्सपोर्ट मार रहे हैं सेम सेटिंग के अंदर। तो यहाँ पर आईकू पर जल्दी वीडियो रेंडर हो जाती है मोटोरोला के मुकाबले। तो अगर किसी को एडिटिंग वगैरह करनी होगी फोन्स के अंदर तो आईकू भी यहाँ पर आपको बेटर रिजल्ट निकाल के देगा। तो रही बात डिस्प्ले की बातचीत पर, तो मोटोरोला पर आपको six point five five inches का कर्व्ड पी ओलेड डिस्प्ले मिलता है वन फोर्टी फोर हर्ट्ज के साथ में, और वहीं आईकू पर सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले आता है और वन ट्वेंटी हर्ट्ज वाला ही है। H D R ten plus के कंटेंट दोनों सपोर्ट कर सकते हैं, बट नेटफ्लिक्स पर आईकू ही आ, मतलब एच डी आर टेन की सर्टिफिकेशन के साथ में आता है। और दोनों की पीक ब्राइटनेस थर्टीन हंड्रेड nits के साथ में है। और इवन आईकू पर आपको ट्वेल्व हंड्रेड हर्ट्ज का इंस्टेंट टच रिस्पॉन्स मिलता है, जो आपको मोटोरोला पर क्या आता है don't know, कहीं मेंशन नहीं कर रखा। मोटोरोला पर जो स्क्रीन है ना वहां पर आपको गोरिल्ला ग्लास थ्री की प्रोटेक्शन है और iQOO पर मोस्ट ऑफ टाइम जो आता ही है वो इसमें भी है, स्कॉट सेंसेशन अपग्रेडेड। अब ये दोनों में कितना ज्यादा डिफरेंस है don't know, मैं दोनों को पटक के देखूंगा तब मुझे पता चलेगा, मेरा गिरेगा फोन तब पता चलेगा। तो डिस्प्ले में ना तो एक बात तो श्योर है, iQOO का जो डिस्प्ले बड़ी साइज के साथ में आता है, मोटोरोला का थोड़ा सा कॉम्पैक्ट साइज की तरफ चले जाता है। तो जिनको थोड़ा सा इन हैंड फीलिंग में थोड़ा सा कॉम्पैक्ट फोन चाहिए तो वहां पर एक प्लस पॉइंट है। और रही बात डिस्प्ले को लेकर, तो देखो iQOO के जो कलर्स है ना वो एमोलेड के हिसाब से अच्छे हैं, पर जो मोटोरोला का पी ओलेड आता है ना वहां पर आपको थोड़े से और बूस्टेड कलर देखने मिलेंगे। तो यहाँ पर आपकी चॉइस है आपको क्या चाहिए, थोड़े से बूस्टेड कलर या थोड़े से नेचुरल साइड में। पर्सनली दोनों के डिस्प्ले बहुत अच्छे हैं, कलर वगैरह अच्छी तरीके से पंचीनेस के साथ में आते हैं। तो मैं एक चीज नोटिस कर रहा था, अभी मैंने दोनों फोन पर है ना same four K sixty F P S पे एच डी आर का कंटेंट चलाया है, पर है ना मोटोरोला बहुत बार लैग कर दे रहा है। मतलब है ना लैग यानी कि जो नेटवर्क कनेक्टिविटी है ना, बफरिंग वगैरह है ना, वो थोड़ी सी ज्यादा हो रही है मोटोरोला के अंदर। इवन मैंने दोनों फोन का ना फाइव गीगाहर्ट्ज के बैंड पे कनेक्ट किया है, तो अगर इश्यू आना चाहिए था तो iQOO पे भी आना चाहिए था, बट iQOO still अच्छी तरीके से रन करे जा रहा है। जबकि हमें मोटो पे वाईफाई सिक्स ई मिलता है इनहेंस वाला, और इवन मेरा जो वाईफाई है वो भी वाईफाई सिक्स को सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर आपके ऊपर है कि आपको थोड़े से ज्यादा पंची कलर पसंद है या फिर नेचुरल साइड वाले। पर्सनली मुझे तो दोनों अच्छे लग रहे हैं, इवन मोटोरोला भी अच्छा लग रहा है मेरा अगर मैं बात बताऊं तो। अभी रही बात iQOO के अंदर है ना, आपको अगर मैं वॉल्यूम बढ़ाऊं तो सिंगल मोनो स्पीकर मिलता है, जो कि मेरे हिसाब से थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट ही है। डुअल आता तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा होता। बट वहीं अगर मैं मोटोरोला को चलाऊँ, अभी अटक गई वीडियो, चल नहीं रही है, हाँ चलिए अभी तो अभी यहाँ पर इसको करता हूँ, और ऑफकोर्स मोटोरोला पे डुअल स्पीकर है और वो ज़्यादा बेटर लगेगा आपको जब आप कंटेंट सुनोगे तो सिंगल से ऑफकोर्स डबल वाला ज़्यादा अच्छा ही पार्ट होता है। बाकी सॉफ्टवेयर वाली बातचीत में मोटो पे ना माई you x मिलता है एंड्रॉइड थर्टीन के साथ में। अभी इन्होंने शायद से दो साल का एंड्रॉइड प्रॉमिस किया है, बट मोटोरोला का जो अपडेट वाला हिस्ट्री है थोड़ा सा ऊपर नीचे। और iQOO पर है ना हमको मिलता है Android thirteen Funtouch O S thirteen के साथ में आता है। और मुझे भी जहां तक पता है इस पे भी एक से या दो साल का भी एंड्रॉइड कुछ ऐसा प्रॉमिस किया है, बट कहीं मेंशन नहीं किया प्रॉपरली। तो अभी एक बात है कि जैसे आप फोन को यूज करना चालू करोगे ना तो मोटोरोला एकदम क्लीन सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के साथ में आता है, मतलब कोई भी फालतू की एप्लीकेशन नहीं है। इवन इसमें थोड़ी सी बेटर एप्लीकेशन है। और इवन एक चीज मैंने नोटिस करी, जब इसका ना अनलॉक करेंगे ना फोन और जब आप यू आई पे जाते हो, ऐसे अपना ऐप ड्रॉवर पे जाते हो ना ऐसे, तो यहाँ पर है ना आपको हल्का सा हैप्टिक्स मिलेगा, वाइब्रेशन वाला है भले, वो थोड़ा सा प्रीमियम लगता है उसमें। और मैं एप्लीकेशन बता रहा था, इसके अंदर कुछ मोटोरोला की एप्लीकेशन आती है, जिसमें से एक है ना मोटो सिक्योर इन्होंने एड ऑन करा है, जो थोड़ा सा अच्छा है सिक्योरिटी के हिसाब से भी। और इवन अगर कुछ एक्स्ट्रा एड ऑन्स वगैरह भी वहां पर आते हैं तो वो भी एक थोड़ा सा प्लस पॉइंट निकालता है। और iQOO पे ऐसे मतलब कुछ प्री लोडेड एप्लीकेशन मिलती है, और साथ में जो इनका कुछ ब्राउजर है वो भी नोटिफिकेशन फेंकता है, तो वो तो बंद कर सकते हो। हॉट एप्स वगैरह भी आती है तो वो भी डिसेबल वगैरह कर सकते हो। और उसके बाद में जो एक्सपीरियंस है ना ऑलमोस्ट दोनों का ही अच्छा निकल कर आता है। मैंने iQOO को भी, मतलब iQOO की जो फोन, ये वाला फोन इसको प्राइमरी बनाया था और लिटरली मुझे तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं आती, स्मूथ एक्सपीरियंस रहता है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के साथ में। हालांकि मोटोरोला पे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज मिलता है और मोस्ट ऑफ एप्लीकेशन पे वन फोर्टी फोर हर्ट्ज अच्छी तरीके से चल रहा है, तो वो भी एक प्लस पॉइंट लगा है। और यू आई में भी मैं कहूँगा मैंने इसका मोटोरोला फ्लिप यूज़ किया है, वो you I experience जो उसमें था वो ऑलमोस्ट सेम इसमें है, तो ऐसे कोई अलग बातचीत नहीं है, अच्छी ही है, मतलब दोनों का मैं कहूँगा you I experience अच्छा है। बाकी कैमरा के अंदर एक चीज़ है कि अब मोटोरोला पर आपको एट एम बी का अल्ट्रा वाइड मिल जाता है, वो एक प्लस पॉइंट है। और इवन सेल्फी पर भी आपको थर्टी टू मेगापिक्सल मिलता है मोटोरोला पर, और iQOO पर सिक्सटीन मेगापिक्सल। कि अगर आप है ना मोटोरोला को देखोगे ना तो वहां पर आपको थोड़े से ना जो कलर है ना पंचीनेस के साथ मिलते हैं, थोड़े से बूस्टेड कलर मिलते हैं। और वहीं थोड़ा सा ना iQOO boosted रखता है बट इतने ज्यादा बूस्टेड नहीं रखता। बट इतना है कि मोटोरोला की जो फोटो है ना वो आपको रेडी टू सोशल मीडिया मिल जाती है, तो वो एक प्लस पॉइंट हो जाता है। और इवन अल्ट्रा वाइड का तो दिखा के ऐसा कोई सेंस नहीं है, मोटोरोला पे ही मिलता है। वो भी थोड़ा बहुत मैं कहूंगा डे के हिसाब से अच्छी तरीके से काम में आता है, लो लाइट के अंदर थोड़ा सा मिस आउट हो जाता है। बाकी पोर्ट्रेट्स वगैरह की फोटोज चेक करोगे तो समटाइम मुझे iQOO better लगा और समटाइम मुझे मोटोरोला बेटर लगा। बट है ना एक है ना आपके हिसाब से कौन सा कैमरा आपको स्टिल अच्छा लग रहा है वो आप कमेंट करके मुझे बताना। मैं कहूंगा सिक्सटी परसेंट टाइम मुझे मोटोरोला की फोटोज थोड़ी सी ज्यादा बेटर लगी है, बट पोर्ट्रेट्स वगैरह की बातचीत आती है, सेल्फी की बातचीत आती है, तो वहां पर iQOO थोड़ा सा विन कर जाता है। मतलब दोनों का ना उन्नीस बीस है। और एक बात आपको भी पता होगा, कोई भी फोन परफेक्ट नहीं होता हर एक सिनेरियो में। इवन वीडियो रिकॉर्डिंग की बातचीत में दोनों phone four K thirty F P S तो मेन कैमरा से कर देते हैं, और वहीं पर अगर आप इन दोनों के सैंपल देखोगे साइड बाय साइड स्टेबलाइजेशन वगैरह, तो आप लोगों को कैसा लग रहा है वो आप समझ सकते हो आइडिया लगा के। और वहीं अगर मोटोरोला पर एक प्लस पॉइंट आता है, फ्रंट कैमरा पर four K thirty F P S देता है, जो कि iQOO पर ten eighty P thirty F P S भी कैप्ड है, तो आपको थोड़े से बेटर रेजोल्यूशन मिल जाएगा मोटोरोला के अंदर। तो एट the end ये समझ लो कि अगर आप लोगों को पावरफुल फोन चाहिए इस प्राइस सेगमेंट के अंदर under twenty five thousand, card offer वगैरह लगा के देखो, दोनों की बातचीत अलग हो जाएगी। मैक्सिमम इसको आप ट्वेंटी वन थाउजेंड तक ग्रैब कर पाओगे और इसको कुछ बाईस तेईस हजार के अंदर ग्रैब कर पाओगे। तो आपका चॉइस होगा क्या देखना है आपको। तो अगर आपको at the end powerful phone चाहिए, गेमिंग से लेकर एडिटिंग से लेकर सब कुछ सब चीजों में, तो वहां पर ये भाई साहब iQOO थोड़ा सा बेटर लगेगा। पर अगर आपको I P sixty eight चाहिए, थोड़ा सा हल्का फोन चाहिए, कॉम्पैक्ट फोन चाहिए, हालांकि हल्का ये भी है बट कॉम्पैक्ट साइज का फोन चाहिए, थोड़ा सा बेटर कैमरा चाहिए कम प्राइसिंग के अंदर, बट इस फोन के अंदर आप परफॉर्मेंस का लेकर है ना उतना ज्यादा मतलब है ना खुश मत होना। बस ये फोन ओवरऑल एक है ना नॉर्मल यूजर के हिसाब से सही तरीके से डिजाइन है, मतलब कैमरा थोड़ी बहुत अच्छी हल्की फुल्की परफॉर्मेंस, लुक्स वगैरह हो गया, मतलब हर एक चीजों में स्टेबल कर दिया है थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत। लेकिन iQOO ने परफॉर्मेंस पे और इवन बैटरी लाइफ में थोड़ा ज्यादा ध्यान दिया है इस अगर डिवाइस को हम लोग देखें तो। बाकी आप अपने थॉट्स जरूर शेयर करना, आपके हिसाब से मोटो भाई साहब या iQOO भाई साहब। ये था सारा डिटेल comparison जो इसके लिए था, सेम इस Vivo T two Pro के लिए भी वही बातचीत आती है। तो जैसा कैमरा इसका है वही सेम कैमरा iQOO भैया का भी है, ठीक है। तो आपको एक ही वीडियो में तीन चीज का आइडिया लग चुका है। बाकी अगर आपको इनका डेडिकेटेड Gaming Review देखना होगा तो अपना गेमिंग पाठशाला है, वहां से देख सकते हो। कोई नेक्स्ट कंटेंट की डिमांड है, कहीं जैसे कहा कि कोई और comparison वगैरह किसी से चाहते हो तो इस वीडियो पे लाइक का टारगेट कंप्लीट कर देना। मैं आपके कमेंट पढ़ता हूं तो देखता रहूंगा आप क्या क्या लिख रहे हो, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अभी के लिए बाय।